आज के इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले USB के टाइप्स के बारे में So, USB के टाइप्स हम लोग ने लास्ट वीडियो में देखे थे वो थे Speed and Power Compatibility के हिसाब से and इस बार हम लोग देखेंगे Type A, Type B and Type C के बारे में लास्ट वीडियो में जो टाइप्स थे वो अक्चुली फंक्शनालिटी बेस्ट थे यानि की अलग-अलग Speed, Power Delivery and अलग-अलग Functions USB के जैसे की USB 1, USB 2, USB 3 and the latest USB 4 अब जो हम लोग टाइप देख रहे हैं वो अक्चुली फिजिकली दिखने में भी पोर्ट अलग है अब एक दूसरे में पोर्ट नहीं लगेंगे ऐसे वाले हैं So, before starting पहले तो हम लोग समझ लेते हैं कि क्या होता है USB USB यानि Universal Serial Bus and यह वही केबल होती है जिससे आप या तो फोन को चार्ज करते हो या फिर डेटा ट्रांसफर करते हो इसमें previous वीडियो में power delivery वगेरा के हिसाब से जो divisions है वो explain किये थे आज हम लोग देखेंगे type A, type B and USB type C जो की आजकल के सारे phones including laptops को भी power करता है and power करने के साथ and data transfer के साथ USB type C actually आपको monitor में भी use होता है यानि कि display port के तरह भी use होता है इसमें बहुत जादा designs है and यह physically अलग-अलग designs है दिखने में भी and यह सारे एक दूसरे से compatible हैं भी and नहीं भी ऐसी चीज़ है so let's start पहले हम लोग types explain करने से पहले हम लोग जान लेते होस्ट क्या होता है USB receptor क्या होता है and USB port क्या होता है so USB host वही चीज होती है जो आपके computer के back and front में cabinet पे लगता है other words USB host basically वह चीज होती है जिसमें आप transfer करते हो जिस से transfer करते हो यानि PC से आप mobile में करते हो तो PC host हो गया so starting with USB type A, USB type A usually host की जगह यूज होता है यानि कि यह बहुत जादा popular है and यह सभी laptops and devstock में as a host यूज होता है and usually यह broader connector है इसी लिए यूज होता है बड़े devices में जैसे laptops and computers even peripheral device जैसे कि आपका USB keyboard and आपका USB mouse इसी से connect होता है यह broader connector होता है इसी लिए बड़े laptops में use होता है जबकि USB micro या फिर USB type B जो होता है यह phones and छोटे devices जैसे microphones में use होता है so usually बहुत जादा peripheral devices USB type B normal वाला use करेंगे and usually यह सारे devices, microphones, multimedia related items होंगे क्योंकि इसमें बहुत जादा आपको data transfer speed मिलती है and even charge करने के लिए भी यह use होता है उसके बाद आता है USB type C so type C एक ऐसा connector है जो दोनों side plug हो सकता है and usually chargers में use होता है and यह बहुत जादा headline में रहा है Apple के 12-inch के MacBook के launch के बाद क्योंकि उसमें पहली बार USB type C देखा गया था so USB type B छोटे जैसे devices में use होता है क्योंकि वो छोटा है वैसे ही type C भी छोटा है इसलिए smartphones and ऐसे छोटे device में use होता है इसमें speed 40 Gbps की मिलती है USB standard 4 में जो की सिर्फ USB type C को support करता है यानि अगर USB 4 standard का आपको कोई port चाहिए तो वो type C में ही मिलेगा and type C 100 watts का power देता है 20 volts पे at 5 ampere so USB type C 3.1 अगर आपने use किया होगा वो 10 Gbps का power देता है and usually laptops के charger range में होते है वो है 40 to 70 watts की power supply लगती है laptop को and जैसे की हम लोग ने देखा USB type C 100 watts की supply देता है इसलिए usually type C के अब charger आने लग गए है so moving on और एक mini type का USB है जो कि यह USB mini type B जो कि एक smaller form factor as compared to type B and इसमें 5 pin होती है and 6 pin अगर होगी मतलब 5 से एक जादा होगी तो वो OTG device के लिए use होगा यानि वो host भी बन सकता है यानि कि सिर्फ data transfer के लिए नहीं डेटा भेज भी सकता है and pen drive भी connect कर सकते हो similarly micro B है जो mini का और छोटा version है and यह basically same 5 pin यूज़ करता है and 6 pin for OTG October 22, 2019 में International Telecommunication Union ITU ने announce किया था micro type B USB को universal charging solution के तौर पे इसलिए उसके बाद के सारे android chargers micro type B यूज़ करने लग गए थे जो की अब replace हो चुका है type C से and अब तक जादा तर जो भी नए phones आते वो type C के होते है and अगर आप ऐसे ही tech में interest रखते हो and technology videos में interest रखते हो मुझे लगता है मैं strongly suggest करूँगा आप मेरे YouTube channel जरूर subscribe करो क्योंकि यहाँ पे मैं regularly animated tech videos बनाता हूँ क्योंकि बनाता हूँ